आप सब का स्वाज़त है हमारे नए वीडियो के अंदर आज हम आपको बताएंगे यह जो निम्बू का फ्लांट है जो आप देख पा रहे हैं इसके अंदर जो बहुत सारे जो हमारे दोस्त हैं जो मिस्तर हैं बहने हैं माताएं हैं उनको यह दिक्कत रहती है कि हमारे के प्लांट में फ्लावरिंग होती है और वो जो फ्लावर है फल के अंदर कनवर्ट नहीं हो पाता तो इसके लिए हम आज आपके लिए कुछ थोड़ी सी जानकारी लेकर आए हैं और कुछ आपको टिक्स पताएंगे कि आपका जो अगर निम्बू का पोटार नहीं कर रहा है इन दिनों के अंदर वो फ्लावरिंग जल्दी करें या उसके अंदर फ्लावर आ रहे हैं और जड़ रहे हैं और वो निम्बू के अंदर कनवर्ट नहीं हो पा रहे हैं यह जो हमारा निम्बू का प्लांट है कागजी प्लांट है और इसके अंदर सीजर के अंदर दो बारी फ्रूटिंग होती है सर्दियों के अंदर और गर्मियों के अंदर तो हमारे वीडियो में बने रही है आपको हम बताएंगे कुछ टिप्स तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह हमारा निम्बू का प्लांट है जो की काफी स्वस्त चल रहा है और इसके उपर आप देख रहे हैं भरपूर मातरा के अंदर जो की है काफी संख्या में इसके अंदर फ्लावरिंग हो रही है आप यह देखिए कैसे गुच्छे के अंदर इसमें फ्लावरिंग हो रही है और यह फ्रूट के अंदर भी जल्द ही कनवर्ट होने के लिए तैयार हो रहा है आपको दिखाते हैं कैसे इसके अंदर छोटे-छोटे निम्बू बन रहे हैं यह देखिए आप देख रहे होंगे कि इसके अंदर कैसे यह निम्बू बन रहा है इसके लिए मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि इसके कुछ एक टिप्स है जो आप अपने निम्बू के पोधे के फूलों को आप इसली फल में कनवर्ड कर पाएंगे और आप इससे अच्छी मात्रा में भरपूर मात्रा में आप फल ले पाएंगे यह देखिए मेरा जो यह निम्बू का प्लांट है तक्रीबन दो साल पुराना है और इसकी आपको शायद ही कोई ऐसी शाखा दिख रही होगी जिसके उपर फलावरिंग नहीं हो रही है यह सब इसलिए ही possible हो पाया है कि हमने इसकी देखबाल करी है समय समय अनुसार इसको जब वाटरिंग की जूर्थ पड़ी है तो हमने इसके अंदर वाटरिंग करी है और जब इसको समय अनुसार खाद की जूर्थ पड़ी है तो हमने इसके अंदर खाद का प्रियोग करा है तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ जब भी आपके जो फ्रोटिंग प्लांट है या निम्बू का प्लांट है तो इसके अंदर जब भी फ्लावरिंग होती है तो आपने सबसे पहले एक बात का ध्यान रखना है जैसे ही इसके अंदर फ्लावरिंग शुरू हो त तो आपने इसके अंदर watering की जो मात्रा है वो कम करनी है मतलब आपने जब भी watering करनी है तो आपने देखना है कि इसकी जो मिट्टी है वो अगर पूरी तरह से सूख चुकी है इसके जो जिस भी pot के अंदर आपने लगा रखा है जैसे कि यह हमारा pot है इसके अनदर हमने nimboo को ल आपने उंगली पाकर चेक करना है कि अगर इसके अंदर नमी है मिट्टी के इनदर तो आपने इसमें भी वाटरिंग नहीं करनी है जब इसकी नमी ज़ो सूक próprio है तब आपने इसके उनदर वो समय समय अनुसार फर्टिलाइजर खाद का प्रयोक करना है। खाद हम आपको बताएंगे किस तरह की आपने यूज करनी है। खाद के अंदर जैसे कि आप इसके अंदर सरसों की खली का पानी भी यूज कर सकते हैं। लेकिन वहाई को आपने डारेक्ट यूज नहीं करना है सर्चों की कहली का पानी इसको थोड़ा सा पानी के अंद रिए कम से कम आपने 20 जा पिचास मल के आजसंपास और कम से कम एक लिटर पानी के अंदर उसको miss करके इसकी जो मिट्टी के अंदर आप करने दाल देना है और उसके इलावा आप एक और जो खाद है किसको हम gpk बोलते हैं आप को दिखाते हैं कि वात अओं यह जैसे की आप देख पारे यह जो हमारा N rarefожд我也 को इतने को आपने कमसे कम दो लिटर पानी के इंदर डिजॉल्व करके इसकी जडों की अंदर आपने पाना है मतलब मिट्टी के अंदर पाना है और यह जो कार्या है आपने फ्लावरिंग होने से पहले अगर आपके जो प्लावरिंग नहीं हो रही है तो उससे पहले भी 15-15 दिन के अंतराल के बाद करना है अगर इसके अंदर जो फ्लावरिंग शुरू हो चुकी और जैसे की γन्क के आप ने जैसे की जल्दी तूच एक अब आपको बताएंगे कि इसके को जड़ने के लिए एक देसी नुस्का तो बने रही है मारे वीडियो के इंदर आपको दिखाते हैं इस से कि इसके फूल जड़ेंगे नहीं और वो फल में कनवर्ट होगा आपको बता रहा हूँ जो देशी जो तरीका है विभू के फूलों को जर्बें से बचाने के और इसके अंदर जो आपने फूल को बजमें कनवर्ट करना है उसके लिए यह आप देख रहे हैं यह हमारे पाद शहर्बीजी है जो मार्क पर हमने 20 रुप के अंदर मार्किर से क् कंप के अंदर या आपके पास अगर सप्रेय का पंप है उसके अंदर डाल कर पानी में मिक्स करके इसके स्प्रेय करना है फूलों पर और 15 दिन के बार छोड़ देना है इससे क्या होगा कि जितनी भी जो मदुमक्या है जो पॉलिनेशन करती है वो सारी की सारी इसके उपर अकर्शित होंगी और इसके फूल को फल में कनवर्ट करेंगी आपको दिखाते हैं किस तरह से इसका प्रियोग करना है अपने इसको थोड़ी कौन्टेटी में लेना है और इसको एक कप में डाल लेना है इस हम पानी मिक्स करेंगे फिर आपको हम दिखाते हैं छिड़का के किस तरह इसके अंदर जो छिड़काव करना है शहाद को mix कर लिया है आपको दिखा रहे हैं यह देखिए पानी में कुछ इस तरह हो गया है यह आपके हाथ पे हलका हलका सा चिपक आनी शुरू हो जाएगी और आपने अगर आपके पास spray है तो सप्रे की मदद से इसके प्लावर के उपड़ पत्यों के उपड़ अलका अलका छिड़काव कर देना है हमारे पास अभी splash नहीं है तो हम आपको बिल्कुल नैच्रल तरीके से पिंकल करेंगे इसको फ्लाबर्स के उपपर और पजियों के उपपर इसको इसके कारण यह जो फूल है पल में जल्दी कनवर्ट होगा तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बाइ